हेलो एव्यवान एक बर फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चानल पर जहां पर आज हम फिर से आपके लिए लेकर के आए हैं e-commerce से related हमारी next video क्योंकि हमने e-commerce की series शुरू की हुई है जिस पर हम तीन वीडियो जो है discuss कर चुके हैं, upload कर चुके हैं in a very first video we have discussed what e-commerce actually is जो आपका e-commerce है, जिसको हम electronic commerce की short form में यूज करते हैं उसका मतलब क्या होता है, उसके बारे में detail हमने जो है idea थोड़ा सा लिया था in the second video we have discussed about the e-commerce web portal as well as e-commerce software which is also an important question for your exam and in the third video हमने discuss किया था why e-commerce is important or you can say what is the need of e-commerce या क्यों इसके importance थी, तो इसके बारे में already discuss कर लिया है this is fourth video जहां पर हम बात करेंगे, evaluation of e-commerce exam के point of view से ये topic भी आपका बहुत important है क्योंकि यहां पर आपसे सीधा सीधा question पूछा जा सकता है कि कैसे e-commerce ने जो है दुनिया में या फिर जो है पिकप कट पेस्ट किया है कहीं से आपको भी वही चीज करनी है अब इसको पहले समझना जरूरी है कि evaluation सोरी हुआ कैसे evaluation अब ये हुआ कैसे यानि कि कैसे जो है एक e-commerce का जो ये topic है इतना जादा globally spread हो गया देखो आप सबको पता है पहले जो है beneficial बना दिया है convenience बना दिया है convenience बना दिया है for both people चाहे वो consumer हो या फिर आपका business हो business के लिए कैसे easy है क्योंकि वो अब market उनका खुल गया है market उनके लिए सिर्फ अपना नुकड की area नहीं रह गया है या फिर एक particular area नहीं रह गया है वो पूरी दुनिया पूरा देश जो है उनका market बन गया है वो एक जगे से बैठ करके अपने products को कहीं भी बेच सकते हैं and same as for consumers consumers के लिए अब जो है market एक limit नहीं रह गया है उनके लिए भी market पूरी दुनिया हो गई है वो जहां से जब चाहे जितना चाहे जो चाहें खरीच सकते हैं तो अब इसके इस topic में इतना जादा तेजी आए कैसे या फिर इसका कैसे जो है इतना विस्तार हुआ अगर आम भाशा में बोले तो कैसे इसका इतना विस्तार हुआ so e-commerce has evolved significantly since its inception in the 1990s here are some key milestone in the evaluation evaluation of e-commerce मैं बार-बार evaluation बोल रही है और मैं गलत word use करती हूँ next first point जो है emergence of the internet सबसे पहला reason ये e-commerce के इतने विस्तार का ये है कि internet की availability या फिर internet का बहुत तेजी से फैलना आप सबको पता है पहले internet मैं आपका तो नहीं जानती पर मैं अपनी बात करती हूँ when I was in 10th standard in 2013 उस ताइम पर एक छोठा सा पैक आता था for 35 रुपीज, 40 रुपीज या सम्तिं रुपीज का और उसका हमें महीने भड़ तक का उसमें message pack मिलते थे या फिर जो है आपके कह सकते हो कि net मिलता था और वो महीने का 1-2 GB मिलता था and we had to survive in that 1-2 GB for a month और आज के टाइम में क्या है सबके घरों में Wi-Fi है सबके घरों में unlimited internet है आज के टाइम में दिन का 1-2 GB मिलता है जो कि हम घंटों में उपना उड़ा के खतम का देते हैं तो सबसे पहला रीजन यह था कि internet की availability हर जगे हो गई साथी साथ internet का विस्तार भी बहुत अच्छे जगे बहुत अच्छे लेवल पे हुआ जिसने market के लिए एक नए opportunity खोल दी जहां पहले लोगों में गाव गाव तो इंटरनेट की facilities नहीं होती थी अब वहां पे इंटरनेट की facility आ गई तो उनको भी अपने गाव से बहार नहीं जाना पड़ता वो कहीं से भी order place कर लेते हैं as well as कई लोग अब गाव में जो छोटा मोटा business चलाते थे जोकि handmade कुछ समान बनाते थे या handmade कुछ बनाते थे उनके लिए भी easy हो गया है कि अपने चीजों को बाहर market तक बेचना तो internet का सबसे पहला point है कि internet जो है यह एक key factor है जिसने e-commerce को possible बनाया है in the early 1990s the internet become widely available to public 1990s में internet जो है widely available हुआ public तक और business जो है start हुए experiment करना कि कैसे sell करते हैं कैसे online services देते हैं next is rise of amazon and ebay etc कुछ companies like amazon, ebay in companies का rise हुआ इं company ने अपनी अलग पहचान बनाई जैसे जैसे यह company अस्तित्व में आई लोगों को पता चला कि यहां पे जो है online चीजे खरीदी बेची जा सकती है तो इन्होंने एक platform दिया for people who wants to buy something or also to those people जो कि उससे कुछ खरीदना नहीं बल्कि बेचना चाहते हैं तो यालि दोनों को चाहें आप खरीदना हो या बेचना हो इन्होंने ऐसा platform प्रवाइड कराया है कि अपने आप seller और buyer उठके कहीं से भी कहीं पर भी अगर बैठे हो तो Amazon और eBay जो है बहुत सारी कंपनी है नाहीं सर्फ Amazon और eBay बट यह ऐसी कंपनी से जिनका बहुत अच्छे widely spread हुआ इन्होंने popularity gain की 1990s के approximately Amazon started as an online bookstore but quickly expand to sell a wide range of product Amazon आप सबको पता होगा शिरू में online bookstore के तोर पे शुरू हुई थी पर उसने wild range of products अपने डाल लिये और eBay जो है दूसरे साइड अगर देखा जाये तो उसने online auction का marketplace बना दिया next is introduction of online payment system online payment system का जब introduction हुआ तो इस तरीके से online services और online आपके products को खरीदने बेचने को भी एक बहुत अच्छा सहारा मिल गया क्योंकि let's suppose आप online product buy कर रहे हो या sell कर रहे हो और आपको वहाँ पे online payment की कोई facility नहीं है तो यहाँ पे as a consumer आपको भी problem होगी और जो की बेचने वाला है उसको भी problem होगी क्योंकि वो समान भेज रहा है उसको चहिए कि यार पैसा आ जाए क्योंकि अभी तो आजकल ऐसी news आती है कि iPhone मंगाया पैसे नहीं थे तो delivery boy को मार के अपने घर पे रख लिया और दो दिन बार भेज दिया तो ऐसे situations actually में बहुत थोड़े सी डरामनी होती है पर businessmen वालों के बिजनसे के लिए थोड़ा सा अलग चीज़े भी होती है उनका working capital न ब्लॉक हो जाए उनके लिए problem हो जाती है तो उनको जो है अगर online payment साथ-साथ मिलती रहती है so they know कि चलो ठीक है कि product deliver भी हो जाएगा तो यहाँ पर online payment system जैसे एक major challenge था क्योंकि पहले इतना जादा online payments system नहीं था तो वो एक challenge की तार पे था तो यहाँ पर जब online payment system को भी boost up मिला तो यहाँ पर e-commerce का भी एक अच्छा opportunity मिल गया है आजकल तो अगर आप देखो तो रिक्षे वाले भी और छोटे-छोटे जो मतलब एरियास होते हैं 10-20 डुपी भी अब वो जो है online payment पे एक्सप्ट करते हैं so in the early date of e-commerce payment processing was a major challenge however the introduction of online payment system such as PayPal and Google Checkout made it easier for business and customer to transact with online next is mobile commerce the rise of smartphone and mobile devices has had a significant impact on e-commerce I'll tell you again I'm giving you the example of actual my example जब हम छोटे थे न when I was in second standard I think हमारे कर पर दो फोन हो दे थे एक landline का और छुटकुसा Nokia का तो उस टाइम पे फोन का मतलब खरीदना was a big thing for every middle class family जब अब क्या हो गया है अब तो हर घर में हर बच्चे के हाथ में एक अलग individual फोन आ गया है तो इसने कही न कहीं उन लोगों को जो की buy करना चाहते है sell करना चाहते है उनको एक हाथ में device दे दिया है internet दे दिया है और platforms already available है तो यहाँ पे एक जो mobile commerce का rise हुआ जो mobile commerce बढ़े मोबाइल बढ़े तो वहाँ पे इससे business को भी एक boost up मिला है क्योंकि mobile मिलने के कारूण उनको पता चला कि इसके कितने सारे uses हैं और इसको कितने different way में use करके जो है benefit लिया जा सकता है mobile commerce और m commerce जो है customers को allow करता है shop में and make purchase from their mobile devices anytime and anywhere personalization and big data e-commerce company have started using big data अब क्या हुआ e-commerce की जो companies थी उन्होंने ना कुछ ऐसे datas को use करना शुरू किया जो कि personalized data थे अब e-commerce company अगर मुझे कुछ notification भेशती है कि ये निया sneaker आया है या फिर new watch आई है smart watch आई है new dress आई है तो उसको कैसे पता कि ये person जो है गूगल पे या कहीं पे क्या चीज़ देख रही हूँ इसके बारे में data जो है इंटर लिंक हो चुका है उनको पता है तो इसलिए मुझे कहीं न कहीं कस्टमाइज कह लिजिए या फिर परस्टनलाइज कह लिजिए ऐसी advertisement हर चेके दिखती है तो यहां पे benefit क्या है क्योंकि यह companies परस्टनलाइज डेटा का यूज कर रही है और उसके बहाफ पे आपको परस्टनलाइज चीज़ों की marketing कर रही है promotional efforts लगा रही है तो इसलिए कहीं न कहीं लोगों को लगता है आपको अपको लगा रही है क्योंकि यह अब दिखी रही है पर बर कुछीज बार बर आगे आजाती है तो आप तो चोचो कि चलो खरीदी लेते है तो इसलिए लेट वार परस्नलाइज और टागटेज शॉप्टनी चैनल रेटेलिग आज कल क्या हो गया है आज कल क्या हो गया है अपको जो है कुछ चीज पसंद आई है आप उसको सिलेक्ट कर लो जैसा अगर आप यह देखोगे ना तो यूश्वली डॉमिनोस वगेरा में मेरे खाल से यह सर्विस काफी जादा चली थी बीच में कि आप सिलेक्ट कर लो ऑनलाइन और प्लेस कर दो या फिर जो है नेट की तो जो है और प्लेस कर दो और आप पिकप सर्विस ले लो कि भई हम जो है इस टाइम पर यहां से जाएंगे आप में बाहर पकड़ा दीचेगा तो यह एक यह सावसी बे शुरू हुई जो कि लोगों ने बहुत पसंद की और इससे काफी जादा बेनिफिट लोगों को हुआ और अवराल इकामर्स हैस कम लोंग वे सिंस इस अर्ली देज पहले जो है इकामर्स इतना नहीं यूज़ रता था आज कल हर व्यक्ति कर रहा है और यह जो है कॉंट्रिबूट करता है नियू टेखनोलोजीज में नियू इनोवेशन इमर्ज में अस कंसुमर बहवियर और एक्स्टेशन कंटिनू तो चेंज इकामर्स कंटीज विल नीड तो अड़ाप तो स्टेशी विल्वेशन के लिड़ाप कॉंपतिटिव अब जो है हमारे कंसूमर्स तो मार्कित में है वो भगवान है यह इसलिए जैसे जैसे कंसूमर्स की इच्छाय चेंज होंगी यह सब इनको नूज पर अड़ाप्ट करने पड़ेंगे okay so that's it for today guys let's see you in the next video in next video what we are going to discuss we are going to discuss about the types of e-commerce where we will discuss about the b2b आपका जो है कैसा होता है b2c क्या होता है इन सब के वाले में हम बात करेंगे so that's it for today let's see you in the next video till then take care of yourself and take care of your health